ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषवादी शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सभी को दंडवत प्रणाम। श्री नरसिंह कवचम। नरसिंह कवचम वक्ष्ये प्रह्लादेनोदितं पुरा सर्वरक्षाकरं पुण्यं सर्वोपद्रवनाशनं सर्वसम्पत्करं चैव स्वर्गमोक्षप्रदायकं। ध्यात्वा नरसिंहं देवेशं हेमसिंहासनस्थितं विवृत्यास्यं त्रिनयनं शरदिन्दुसमप्रभं लक्ष्म्यालिङ्गितवामाङ्गं विभूतिभिरुपाश्रितं चतुर्भुजं कोमलाङ्गं स्वर्णकुण्डलशोभितं श्रिया सुशोभितोरस्कं रत्नकेयूरमुद्रितं तप्तकाञ्चनसङ्काशं पीतनिर्मलवाससम् इन्द्रादिसुरमौलिस्तस्फुरन्माणिक्यदीप्तिभिः विराजितपदद्वन्द्वं शङ्खचक्रादिहेतिभिः गरुत्मता च विनयात् स्तूयमानं मुदान्वितं स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पठेत्। नरसिंहो मे शिरौ पातु लोकरक्षात्मसम्भवः। स्वर्गोऽपि स्तम्भवास फालं मे रक्षतु ध्वनिं। नरसिंहो मे दृशौ पातु सोमसूर्याग्निलोचनः। स्मृतिं मे पातु नरहरि स्वनाभिब्रह्मसंस्तुतः। स्मृतिं मे पातु नरहरि। एक मिनट प्रभु जी। स्मृतिं मे पातु नरहरि मुनिवर्यस्तुति प्रियः। नासां मे सिंहनासस्तु मुखं लक्ष्मी मुखं प्रियः। सर्वविद्याधिपः पातु नरसिंहो रसनां मम। वक्त्रं पाप्तिन्दुवदन सदा प्रह्लादवन्दितः। नरसिंहः पातु मे कण्ठं स्कन्दो भूभरणान्तकृत। दिव्यास्त्रशोभितभुजो नरसिंहः पातु मे भुजो। करो मे देववर नरसिंह पातु सर्वतः। हृदयं योगसाध्यस्य निवासं पातु मे हरि। मध्यं पातु हिरण्याक्ष वक्ष कुक्षिविदारणः। नाभिं मे पातु नरहरि स्वनाभि ब्रह्मसंस्तुतः। ब्रह्माण्डकोटयकट्या यस्यासौ पातु मे कटिं। गुह्यं मे पातु गुह्यानां मन्त्राणां गुह्यरूपदृक्। उरु मनोभव पातु जानुनी नररूपधृक्। जङ्घे पातु धराभारहर्ता योऽस्यो केसरी। सुरराज्यप्रदः पातु पादौ मे नररीश्वरः। सहस्रशीर्षा पुरुषः पातु मे सर्वशस्तनुं। महोग्रपूर्वतः पातु महावीराग्रजोऽग्नितः। महाविष्णु दक्षिणे तु महाज्वालस्तु नैऋतौ। पश्चिमे पातु सर्वेशो दिशि मे सर्वतोमुखः। नरसिंहः पातु वायव्यां सौम्याभूषणविग्रह। ईशान्यां पातु भद्रो मे सर्वमङ्गलदायकः। संसारभयदः पातु मृत्युर्मृत्युर्न केसरी। गर्जन्तं गर्जयन्तं निजभुजपटलं स्फोटयन्तं हरन्तं दीप्यन्तं तापयन्तं दिवि भुवि दितिचं क्षेपयन्तं रसन्तं क्रन्दन्तं रोषयन्तं दिशि दिशि सततं संहरन्तं भरन्तं वीक्षन्तं घूर्णयन्तं करनिकरशतैर्दिव्यसिंहं नमामि। इति श्री ब्रह्मांड पुराणे प्रहलादोक्तं श्री नरसिंह कवचम संपूर्ण। हरे कृष्णा सभी को। तो कवच का बेसिक मीनिंग क्या होता है, आप सबको क्या लगता है कवच क्या है? अनम्यूट करके उत्तर दीजिए।
माता जी कवच का मतलब
सुरक्षा प्रदान करने वाला माता जी।
जो रक्षा करे।
शील्ड माता जी।
Safety armor.
Protect, safety shield वही होता है ना माता जी।
रक्षा होती है कवच से, है ना? जैसे पहले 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 लोग जैसे युद्ध होता था तो वो लोहे के वस्त्र पहन के कवच उसको बोलते थे ना, तो उससे उनकी शारीरिक रक्षा होती थी।
जी माता जी, लेकिन किस प्रकार की रक्षा?
तो ऐसे भी ये जो है भगवान का ये जो है अष्टकम रक्षा, तो इससे हमारी भगवान संकटों में रक्षा करते हैं, ये इसका भाव है।
जी प्रभु जी, इसी में मैं और ऐड करके बताती हूँ कि शारीरिक रक्षा तो करते ही हैं भगवान, लेकिन आध्यात्मिक रक्षा भी करते हैं।
जी। बिल्कुल।
कुछ मुसीबतें होती है जो मैं दिखते नहीं है, लेकिन जो मैं नकारात्मक ऊर्जाएँ होती है, मतलब जैसे अच्छे लोग होते हैं, अच्छे देवता होते हैं, उसी तरह के बुरी आत्माएँ भी होती है, जिनका काम ही सिर्फ यही होता है कि हमारी जो प्रगति है आध्यात्मिक, जैसे हम माला जाप करते हैं, हम कोई भी पाठ भजन करते हैं, तो उसमें हमें गिराना, नीचे गिराना, उनका उद्देश्य सिर्फ यही होता है।
हम्म।
तो वो हमें इन्फ्लुएंस करती है कि आलस वगैरह, क्रोध, इस तरह की चीजें करती है। तो जब हम कवच करते हैं तो नकारात्मक ऊर्जाएं हमसे दूर रहती है, जो हमें फिजिकली भी स्ट्रांग रखती है और मेंटली भी स्ट्रांग रखती है। तो प्रहलाद महाराज ने श्रीमद् भागवतम में बताया है कि किस प्रकार से भगवान की सेवा करनी चाहिए। श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदनम इति पुंसा पिता विष्णु भक्तिश्च नवलक्षणा क्रियेत भगवदत्या तन्मन्येधितमुत्तमम्। तो प्रहलाद महाराज कहते हैं कि भगवान की सेवा किस प्रकार करनी चाहिए। श्रवणम यानी उनकी कथाओं को सुनना, कीर्तनम यानी भगवान का कीर्तन करना, स्मरणम यानी हर समय उनका स्मरण रखना, अर्चनम वंदनम यानी उनकी पूजा करना। इस प्रकार से भक्ति को नवधा भक्ति होती है जिससे हम भगवान के करीब जा सकते हैं। इसी प्रकार नरसिंह देव की स्थापना से संबंधित एक कहानी है इस्कॉन मायापुर चंद्रोदय मंदिर की। इस घटना में नरसिंह देव की स्थापना किस प्रकार हुई, वह किस प्रकार की मायावी घटना हुई, इसके बारे में वर्णन किया गया है। तो बात 24 मार्च 1984 की है। रात को 12 बजे ते 35 डाकुओं ने श्री मायापुर चंद्रोदय मंदिर में आक्रमण कर दिया और वहां से राधा रानी और श्रीला प्रभुपाद का विग्रह ले जाने का प्रयास किया। भक्तों ने उन्हें बहुत रोकने का प्रयास किया और वे उन्हें रोक भी पाए, लेकिन संकट निरंतर मंडराता रह रहा था, जिससे वे अत्यंत ही चिंतित हो गए थे। तो इस्कॉन मायापुर के सह निर्देशक भवनानंद जी ने सुझाव दिया कि इस्कॉन में नरसिंह देव के विग्रह की स्थापना करनी चाहिए, क्योंकि वे हर प्रकार से रक्षा करने के लिए रक्षा करने के लिए देवता हैं। श्रील भक्ति विनोद ठाकुर और उनके पुत्र श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती जी ने भी इससे पहले लक्ष्मी नरसिंह देव की स्थापना की थी, जिससे उनके मंदिर में भी निर्विघ्न कार्य संपन्न होते हैं। लेकिन भक्तों के सामने अब यह समस्या थी कि नरसिंह देव की स्थापना करना इतना सरल नहीं होता। पुजारी का नैष्ठिक ब्रह्मचारी होना चाहिए। नैष्ठिक ब्रह्मचारी का अर्थ होता है जो जन्म से ही ब्रह्मचारी है और कठोर नियमों का पालन करना पड़ता है। तो सभी पुजारी सोचने लगे कि किसे रखें। इसी प्रकार विग्रह का रेखांकन किया गया तो उसमें कूदने की मुद्रा, अंगुलियां मुड़ी हुई, सिर से लपटें निकलती हुई, इस प्रकार के रेखा चित्र की कल्पना की गई।
राधापाद दास जी एक भक्त थे, उन्होंने एक लाख तीस हजार रुपए दिए मंदिर के निर्माण के लिए और तीन महीने का समय अनुमानित किया गया विग्रह के निर्माण के लिए। इसी प्रकार भक्तों ने दक्षिण यात्रा की प्रारंभ की, लेकिन सभी मूर्तिकारों ने मूर्ति बनाने से मना कर दिया क्योंकि नरसिंह देव की मूर्ति उग्र रूप की थी। इसी प्रकार छह महीने बीतते गए, वे प्रयास करते रहे कि कोई मूर्तिकार मूर्ति बनाने के लिए माने, लेकिन कोई नहीं मान रहा था। अंत में एक स्थापित के पास वे गए और उन्होंने कहा कि उन्हें एक उग्र नरसिंह देव का विग्रह चाहिए। तो उन्होंने कहा मैं अपने गुरु से पूछकर बताता हूँ। तो उन्होंने अपने गुरु शंकराचार्य जी से पूछा तो उन्होंने साफ मना कर दिया कि नरसिंह देव के उग्र स्वरूप की स्थापना कोई सरल काम नहीं है। इससे पूर्व मैसूर में भी उग्र नरसिंह देव का विग्रह स्थापित किया गया था और प्रारंभ में वहाँ का पूजा स्तर बहुत ही उच्च कोटि का था, लेकिन वह निरंतर गिरता गया क्योंकि वहाँ के पुजारियों ने और अच्छे से ध्यान नहीं दिया और पूजा अच्छे से नहीं की, इसलिए वह गांव निर्जर हो गया। सानु नरसिंह देव बहुत ही उग्र स्वरूप है, इसलिए उनकी पूजा करना बहुत ही कठिन होता है, इसलिए उनके गुरु ने मूर्तिकार को मना कर दिया। लेकिन बाद में मूर्तिकार के स्वप्न में गुरु ने दर्शन दिए और मूर्ति बनाने के लिए हाँ कर दी। तो मूर्तिकार ने इस्कॉन के भक्तों से कहा कि हम मूर्ति बना देंगे और छह माह में मूर्ति तैयार हो जाएगी। ये सुन के भक्त बहुत प्रसन्न हुए और वे वापस लौट गए। चार माह बाद वापस वे दक्षिण भारत आए तो सोचा कि थोड़े तांबे की वस्तुएं, पूजा की सामग्री खरीद ली जाए और पूछ लिया जाए कि मूर्ति कहाँ तक बनी है। लेकिन वे जैसे ही मूर्तिकार के पास गए, मूर्तिकार ने उन्हें कहा कौन सी मूर्ति, अभी तो पत्थर ही नहीं मिला। तो वे अत्यंत चिंतित हो गए कि इतना लंबा समय हो गया, पत्थर नहीं मिला। तो वे क्रोधित हो गए कि इतना, इतने दक्षिण भारत में पत्थरों की कोई कमी है नहीं, तो इतना समय कैसे लग गया मूर्ति बनाने के लिए। लेकिन मूर्तिकार बहुत ही कुशल था, उसे शास्त्रों का बहुत अच्छा ज्ञान था कि विग्रह बनाने के लिए कोई सामान्य पत्थर का उपयोग नहीं किया जाता। विष्णु विग्रह बनाने के लिए जीवंत पत्थर की जरूरत होती है। अब आप सोचेंगे ये जीवंत पत्थर क्या होता है, पत्थर में जान थोड़ी ना होती है। लेकिन विष्णु विग्रह बनाने के लिए विशेष प्रकार के पत्थर की आवश्यकता होती है।
इसकी पहचान करने के लिए पत्थर पर सात स्थानों पर आघात यानी उसे बजाकर देखा जाता है और कुछ निश्चित स्वर निकलते हैं, इससे उसकी पहचान की जाती है। और दूसरा पहचान का तरीका स्फटिक खाने वाला कीड़ा। स्फटिक की माला भी आपने देखी होगी। उस स्फटिक का जो कीड़ा होता है वो अगर पत्थर के अंदर से पत्थर को खाता हुआ एक रेख निकालकर, लंबी लाइन निकालकर चला जाए, मतलब वो पत्थर जीवंत है। तो मूर्तिकार ने इस प्रकार ये बात समझा दी और कुछ समय बाद पत्थर की खोज भी हो गई। तो जब इस्कॉन के भक्तों ने सुना ये सब बात तो उन्हें लगा कि पत्थर मिलना तो मुश्किल है, लेकिन मैं वहां मायापुर जाकर वापस क्या बोलूंगा कि ये पत्थर नहीं मिला और जीवंत पत्थर और ये सब कैसे समझाऊंगा। तो उन्होंने कहा पहले आप प्रहलाद महाराज बना दीजिए। उन्होंने कहा कि एक फुट के प्रहलाद महाराज आप हमें बनाकर दे दीजिए। तो मूर्तिकार को फिर आश्चर्य हुआ। मूर्तिकार ने उनसे कहा कि प्रहलाद महाराज तो एक जीवाणु की भांति बनेंगे छह फुट के नरसिंह देव के सामने। तो उन्हें भक्तों को लगा फिर कि हमें तो एक फुट के चाहिए, तो उन्होंने मनाने का प्रयास किया। तो मूर्तिकार ने उनसे कहा नरसिंह देव की 120 फुट की मूर्ति बन जाएगी तो एक फुट के प्रहलाद महाराज बनाना संभव है। तो भक्त को थोड़ा संतोष हुआ कि चलो प्रहलाद महाराज की मूर्ति तो बन रही है, पहले नरसिंह देव के लिए पत्थर की खोज जारी रहेगी। एक वर्ष में इस प्रकार मूर्ति बन गई और मूर्तिकार ने बहुत निष्ठा से मूर्ति बनाई थी। तो वो अपने मित्र से मिलने चला गया बिना बताए कि मूर्ति बन गई है। वर्षा का समय था तो मूर्तिकार का घर घास फूस से बना था और वर्षा हो रही थी, लेकिन अंदर नरसिंह देव की मूर्ति ने आग आग लग गई। मूर्तिकार को ये खबर पता चली तो मूर्तिकार तुरंत वापस आया। उन्होंने बताया, सूचना पहुंचाई कि आप अपने नरसिंह देव को ले जाइए, वो यहाँ और नहीं रहना चाहते। ये सुनकर इस्कॉन के भक्त बहुत प्रसन्न हुए कि मूर्ति बन गई है, तो वो तुरंत ही उन्हें लेकर आने के लिए निकल गए। लेकिन आए तो फिर उन्हें ज्ञात हुआ कि नरसिंह देव की मूर्ति कोई सामान्य वस्तु नहीं है, बहुत ही भारी वस्तु है और बहुत ही ध्यान से लाने का काम रहेगा। तो वो इस बारे में चिंतित थे, लेकिन सभी कार्य निर्विघ्न संपन्न हो गए। मूर्ति को लाने के लिए पुलिस की मंजूरी की आवश्यकता भी थी। बिक्री कर विभाग, पुरातत्व विभाग, कला भवन, सभी के अनुमोदन पत्र की जानकारी होना भी आवश्यक था। लेकिन सारे काम निर्विघ्न 24 घंटे में ही पूरे हो गए। मायापुर तक की यात्रा निर्विघ्न संपन्न हुई।
तो मूर्ति के आने के पश्चात एक रस्म की जाती है, नेत्र निमीलनम। जो मूर्ति होती है उसे उसे अंदर स्थापित करके उसकी आंखों की रचना बनाई जाती है। लेकिन जब मूर्तिकार ने मूर्ति बनाई थी तो उसने नेत्र पहले से ही बना दिए थे और उसकी थोड़ी पूजा वगैरह संपन्न पहले से ही कर रखी थी। इसीलिए तो नरसिंह देव को यहाँ लाने में कोई समस्या नहीं हुई। इस प्रकार मूर्ति की स्थापना की गई। संकीर्तन आंदोलन रक्षक भगवान नरसिंह देव श्री मायापुर चंद्रोदय मंदिर में अंततोगत्वा स्वयं प्रकट कर दिए गए। जय नरसिंह देव, जय प्रहलाद महाराज। हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरी बोल मैया, बहुत अच्छा।
हरि बोल, हरि बोल, हरि।
हरी बोल माता जी, बहुत सुंदर।
हरी बोल, हरी बोल।
हरी बोल माता जी, बहुत सुंदर।
मैं एक्सपेक्ट नहीं करा माता जी आप, हाँ वेरी एक्साइट। तो सचमुच में क्या हुआ, जब अ, शिल्पीकार म- मूर्ति को बनाए बनाए बाद में गलती से वो अ, आंख एक्चुअली वो बाद में लगाना था, लेकिन आंख पूरा रेडी है, नारियल बना के यस आरती भी कर दिया। अब नरसिंह भगवान में प्राण आ गए, यार अब वो तो मैं रुकता ही नहीं। क्या हो गया, इतनी वर्षा हो रही है आसपास में, और इसका जो टेंट है, इसका टेंट यानी वर्षा में जल गया, पूरा जल गया। लोग परेशान हैं, क्यों जल गया, उसको बुला के लेके आए। सचमुच की घटना है। आप लोग जो मायापुर आ रहे हैं, आप सभी को अब मैं यहाँ से अभी अब हमारे पास में कम समय बचा हुआ है, तो मायापुर के अलग-अलग जगहों की वह विशेषता बताते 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 ही हर कृष्णा बुक की क्लास में बताते जाऊंगा। वो जगह पे जाने से पहले हमको विशेषता मालूम हो जाए, हो गई तो और, और रुचि बढ़ती है, अच्छा ऐसा क्या, तो कई कथाएं हैं। और ये जो कवच है अभी जो माता जी पढ़े हैं, अगर किसी को ऐसा लगता है को नेगेटिव एनर्जी ऐसा सता रही है, बुरे बुरे सपना आ रहे हैं, तो डर लग रहा है, यानी ऐसा होता है, तो थोड़ा सा जो लोग नियम पालन कर रहे हैं तो कवच अच्छा सा डाल लीजिए, ऑनलाइन में भी मिल जाएगा। और मायापुर में मेन मंदिर के पास, बिल्कुल मेन मंदिर के हॉल में ही वहां पे बेचते हैं। और बड़ी वाली तावीज भी रहती है, छोटी वाली भी रहती है, आपको जो खरीदना है खरीदिए, लेकिन आपकी मर्जी, ऐसा नहीं है खरीदना जरूरी नहीं है। लेकिन जिसको ऐसा लगता है कि कुछ नेगेटिविटी ऐसा सता रही है तो वो लोग ले सकते हैं, नहीं तो हरे कृष्णा टीवी वाले भी ऑनलाइन में दे रहे हैं, नहीं तो हर इस्कॉन मंदिर में भी पर्सनली जाके उनको बोलना, तो डिस्प्ले में नहीं रखते हैं। ऐसा कवच है कि आपके पास में narsing kavach, हाँ तो, तो देते हैं, ठीक है, तो सब चला जाता है। narsing kavach यानी नरसिंह भगवान साथ में है, ये समझ के कवच धारण इसलिए करते हैं ज्यादातर। तो चलो ठीक है, ज्यादा करते हैं नहीं, सचमुच में रहते हैं। तो <laughs> हरे कृष्णा, सभी का धन्यवाद प्रणाम, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्री प्रभुपाद की जय।
हरे कृष्णा। मेरे से कुछ त्रुटि हो गई तो क्षमा करना।
हरे कृष्णा।
हमारे दिव्य दीक्षिता व्यास माता जी से भी अगर बोलने में कुछ कहीं ना कहीं गलती हो गई तो क्षमा करना, बच्चे हैं हम आप सबके।
हरे कृष्णा प्रभु।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा, दंडवत।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा
प्रभु जी।
धन्यवाद।
दंडवत
जो क्विज देना,
हरे कृष्ण प्रभु जी।
प्रणाम।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ,
हरे कृष्णा।
प्रभु जी जो क्विज देना है
अभी 35 लोग आ गए हैं।
उनकी हेल्प करने के लिए उनको हरे कृष्णा लिखने के लिए बोलना था।
अभी आप।